तो कल तक अपने देखा था कि ट बया मॉलिक्योय माक्रो मॉलिक्यूव मैक्रो आज पर उपर रहेंग तो मैक्रो मॉलिक्यूव नहीं पधिकंगे उसको आज बनाईकरो दोलेंगे दीड pasture फ्यलुकू को कि तो अचने अ किशोरीत रुप्ति प्रदीप आचल कि मॉलेकुलर वेट कितने से ज्यादा रहने से हम उसको मैक्रो मॉलेकुलर बोलेंगे रुप्ति किशोरी सर वन थाउजन डाल टन टैन थाउजन डाल टन ठीक है वन थाउजन से नीचे है तो अपना यह मैक्रो मॉलेकुल है लेकिन यह मैक्रो मॉलेकुल के सारे जो है उसका मॉलकुलर वे टेन थाउजन के ऊपर ही रहता है तो अभी हम देखेंगे कि स्ट्क्चर ऑफ प्रोटीन है प्रोटीन का स्ट्क्चर क्या है तो प्रोटीन हमने देखा था की हे थे ट्रो पॉल ऑकि उसमें अलग-अलगफीन तो हर एक फूल हो गया एक पॉलेक लेकिन फूल जैसे मोगरे के फूल की माला सब्सक्राइब मोगरे है उस्माला में इसलिए उसको कहें लेकिन अगर एक मोगरे का फूल सब्सक्राइब में नियुक्त कर सह्ना जो सभी को कि है यह ये अलग है इसलिए ह्यएनगे ऋर्ट पॉली मेर तो प्रोटीन हमेशा है है मिनली अभीस तरा कि वह आमाइनो असीड है हमारे ठीक है तो हैट्रो पोलीमर आफ आमाइनो असीड कि structure of molecules means different things in different construct in organic chemistry the structure invariably refers to molecular formula तो इन ओरनीग केमेस्टी जब हम पढ़ते तो structure किसी भी चीज का structure मतलब क्या रहता है उसका molecular formula molecular formula NaCl sodium chloride molecular formula NaCl magnesium chloride molecular formula mgCl2 तो inorganic chemistry जब हम पढ़ते है तो molecular formula यह उसका structure का मतलब होता है molecular formula जब organic chemistry हम में पढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं दो dimensions में molecules को देखते हैं कि राइट टू-dimensional view of the molecule while representing the structure of the molecule तो molecule का structure बताने के लिए इसको दो dimension में लिए लिए बेंजीन नेप्थेलिन अब यह फिजिस्ट जब structure की बात करते हैं तो वह three-dimensional व्यू देखते हैं तो three-dimensional view of molecular structures वाइल बायलाजिस्ट डिस्क्राइब देखते हैं तो प्रोटीन स्ट्चर को फोर लेवल पर डिस्क्राइब करते हैं sequence of amino acid that is positional information in a protein तो sequence of amino acid मतलब सबसे पहला कुन सामाइन असीड है सेकंड कुन सा है position किस पोजिशन पर है तो इसको बोलते primary structure जब कभी राइमरी स्ट्चर बनाएंगे तो क्या बताएंगे sequence of amino acid और उस amino acid का पहले amino acid का position कौन सा है और सेकंड का क्या है इस यह है हमारा primary structure तो जब हम प्रोटीन का primary structure बोल रहें मतलब क्या है तो हम amino acid का sequence बता रहें उसके बाद पहला amino acid कुन सा है सेकंड कौन सा यह सारा चीज़ बता रहें प्रोटीन इस इमेजिन एज एज लाइन लिया तो लेफ्ट जो एंड है लेफ्ट जो साइट है वो क्या रहेगी वहाँ पे फर्स्ट amino acid रहेगा और जो लास्ट वाला है एक रस्सी है उसका पहला चोर मानलो लेफ्ट साइड का ह एस प्रॉस्ट माईन की और राइट साइड का जो उसका छोड़ है वहाँ पहे है लास्ट अमाइन अश्ट अ प्रिया को क्याते हैं चर्मिनल date payment तर्मिनल अमानो एसीड और लास्ट अमानो एसीड को कहते है सी टर्मिनल अमानो एसीड लेकिन यह प्रोटीन जो है हम लोग देखते कि इसे सीधे रस्ती जैसे इसमें नहीं रहता है तो यह के रूप में रहता है है कलाल स्ट्क्चर मतलब गोल जो रहती है ना उस तरह से इन espí-a, आप देखते हो पानी के तंक की पर बोल्स इप्रहें कि यह स्ट्राक्टि को इस तरह से घूट डी एने के जैसे हेलिकल स्ट्ट्ट्ट्ट्टर है यह इस तरह से तो प्रोटीन इस तरह से हेलिकल स्ट्ट्ट्टर में रहते हैं और इस तरह से हैं मेरेगा इसका कुछ पार्ट हैलिकल स्ट्ट्ट्टर में लेगा और प्रोटीन में राइट हैंड हैंड स्ट्ट्ट डिखता है मतलब राइट हैंड साइड से वह गोल गूल ढून्हुमना शुरू होता है थेक है इन प्रोटीन उनली राइट हैंड है अभी प्राइमरी स्ट्चर ऊपर में ये डियाग्रम में देखो एक लाइन है उसमें से लेफ्ट साइड का टर्मिनल है टर्मिनल अमानल सेट और राइट साइड का सी टर्मिनल है और यह प्रोटीन रहता है और एक दूसरे के उपर जोगा रहता है चिपकार रहता है तो इस ट्रक्चर को कहते हैं सेकंड इस्ट्रक्चर अब यह प्रोटीन चेन अपने उपर भी कोल सिंटी रहती है जैसे अभी क्या कायंगे उसको एक यह पूरा पढ़ लेते फिर में तुमको डाग्राम करके बताता है इन अदिशन दे लॉंग प्रोटीन चेन इस अलसो फोल्डेड अपन इसेल लाइक अलो वुलन बाल गिव का यह लेग, आग विह झाउल झालSabre लीका यउरान इसेल परोटीन फिर सेलीन चेमको लेग में प्रोटीन नीव एच अजस्टरीन इस अजसेशीफ अगर वे लिगाल थनी बालुटंझ को भीवालिकित स्पैय काश्टन झाले मनिशरण इस इस इने फोल्डिवा the तो इसको बोलते कोटर्णरी स्ट्रक्चर अडल्ट हुमन हीमोगलोबीन कंसिस्ट फोर सब्यूनिट तो अब इस एदेंटिकल तो इच एदर हैंस तू सब्यूनिट अफ अल्फा टाइप और टू सब्यूनिट टाइप टोगेधर कंस्टिट हुमन हीमागलोबीन तो यह पहल सिंपल लाइन से बना है इदर लेफट हैंड साइड में n होगा और इदर में c होगा तो यह प्राइमरी स्ट्टिर क्या है कुछ पार्ट जो है प्रोटिन का इस तरह से हेलिकली और हमेशा है राइड हैंसे तो इस तरह से हमेंसे हैं से यह हो गया secondary structure अब तीसरा structure क्या है यह equiv, तो है नेकिन अपने फे ही ऐसा है कि एक दूसरे पर चिपका हुआ है मतलब की समझो यह है एक part फीर यहां से यह और उस पर चिपका हुआ है फीर यहां से निकलके और उसका है तो यह इस तरह से एक के ऊपर और एक चिपका हुआ है तो यह धर्शरी स्ट्रक्चर ले प्रोटीन के फोल्ड एक दूसरे के उपर आ जैसे कपड़ की हम घड़ी करते हैं यह कपा सीधा होता है फिर उसकी एक फोल्ल ने कि तो दो भाग होगे तो जैसे हम कपड़े की घड़ी करते या चादर की घड़ी करते एक की ओपर एक वैसे यह उस टॉक्चर का टर्शरी इस्टॉक्चर मतलब क्या तो जैसे हीमोग्लोबीन नाम का एक प्रोटीन है तो यह है सब्सक्राइब एक दूसरे से जुड़े है तो यह जो उनका जुड़ने का तरीका है इस और इससे बनता है एक हिमोग्लोबिन तो इस स्ट्रक्चर को बोलते जहां पर अलग-अलग पॉल्पेप्टाइड सब्यूनिट एक दूसरे से जुड़े हैं इनकी असेंबली इनका पोजिशन कैसा है तो यह हो गया हमारा को टर्म तो प्राइमरी स्ट्चर सिंपल लाइन हेलिकल स्ट्चर सेकंडरी स्ट्चर है और एक के स्ट्चर हो गया अपना को टर्म मारी स्ट्रक्चर है कि नेचर ऑब बॉंड लिंकिंग मोनोमर्स इन पॉलिमर इन पॉलिप्टेड और प्रोटीन अमाने असे लिंक्ट बाया प्यप्टाइड बॉंड तो प्रोटीन जो है रहता है उसमें अमाने एक दूसरे से जुड़े है एक और एक हो गया एक दूसरा मामाने इसट ओ गया यह तीसरा ओ गया यह चौसा हो गया तो यह एक दूसरे से जुड़े है यह सिंपल एक बॉंसे बॉंड को परते अपूली पाइड बॉन पेप्टाइड बॉन which is formed when the carboxyl group of one amino acid reacts with amino group of next amino acid with the elimination of water इसको बोलते हैं तो यह एक amino acid दूसरी amino acid से कैसे जुड़ता है जब एक उसका carboxyl end है COOH वाला group है एक amino acid का वो किसके साथ react करता है amino group of next amino acid NH2 group of next amino acid और यह जैसे react करता है तो यहांसे water बहार निकलता है H2O इसको dehydration भी बोलते है इस process को तो यह बनता है peptide bond in a polysaccharide the individual monosaccharide are linked by glycosidic bond तो amino acid या protein इसमें कुंसा bond रहता है peptide bond polysaccharide या sacred इसमें कुंसा रहता है monosaccharide जिससे जुड़े रहते वह है glycosidic bond this bond is also formed by dehydration इसमें भी dehydration होता है क्योंकि जब यह bond जूड़ता है तो water release होता है this bond is formed between two carbon atoms of two adjacent monosaccharide तो यह bond किसके बीच में होता है two carbon atom adjacent monosaccharide के जैसे यह हो गया अपना एक monosaccharide हो गया एक monosaccharide हो गया इस दूसरा monosaccharide हो गया यह तीसरा monosaccharide हो गया तो यह यह मानलो carbon atom है यहां पर यह carbon carbon का बॉंड हो गया यह carbon carbon का बॉंड हो गया तो इस तरह से यह हो गया अपना polysaccharide और यह जो बॉंड है यह glycosidic bond और यह जो बॉंड है प्रोटीन वाला amino acid के बीच में यह है peptide bond और peptide bond किस के किस के बीच में होता है और amino group of next amino acid मानलो यह जो है यहां पर यह है कार्बॉकसिल ग्रूप और next amino acid का यह है amino group इन दोनों के बीच में यह peptide bond होता है पॉली सेक्रेड यह बॉण्ड किसके बीच में होता है बस दो कार्बन यहां पर एक है यहां पर यहां पर कार्बन कार्बन रहने चाहिए उन दोनों के बीच में ग्लाइकोसिटिक बॉंड हो जाएगा कि नुक्ली केसिड खेल इसमें फॉस्पटोली लिंक्स कार्बन ऑफ नुकली केसिड तो नुक्ली केसिडमें किसके किसके के बीच में बाउंड हाता है थर्ड कार्बन तीसरा नंबर का कार्बन है एक नुक्लियोटाइड में वो किसके साथ जुड़ता है पाच्वे नंबर के कार्बन के साथ तो नेक्स्ट शूगर जो है उसके साथ बाउड उसके साथ सच्छी जुड़ता है तो थर्ड और फिप्ट ये लोग जुड़ते है तो बाउड बेटें था फॉस्पेट और है थाईडोक्षिल गूर्प आप शुगर इस इस्टर बाउट तो यह phosphate और hydroxyl group of sugar जो है इसके बीच में का जो bond है वो इस्टर बांड और यह अपना नुकलिक अश्ट के बीच में इस्टर बांड और इसमें यह दो इस्टर बांड रहते हैं इसलिए इसको बोलते हैं फॉस्पोर डाइस्टर बांड यह इस तरह से दिखाया जाता है जिसमें डबल हेलिक्स रहती है और डबल हेलिक्स क्या है तो यह जो है वो सिंगल हेलिक्स है एक की चीज है वह साब जैसे ऐसे गोलगोल गोम है डबल हेलिक्स मतलब क्या इस तरह से यह डबल हेलिक्स तर और यह जो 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 डोनों यह equally declcence है यह anti parallel मतलब यह जो है इसका three वाला end है और three वाला end जू यहां पर यहां पर जाके यह वाला part जो है इसका five वाला है वाला है। यह हाँ पे 3 है और फिर यह इधर जाएगा और यह वाला उसका 5 है तो ऐसा है कि अंकी 3 कि इसलिए इसको कहते हैं एंसे प्रफारी मतलब क्या में सिरी इदर है इदर हे है इदर पार्य कि यह हो गया है प्रत्रेओं लाइन का पेलल प्युंकर दोनों भी सेम सह मैं स्टेओं का पेलल थे डिक है अब्हों अब हेलिक स्थक्षार प्रत्रा hedge जये है तो ये वाला एंड भी थ्री वाला है ये वाल्क भी त्री वाला है इधर का एंड भी 5 वाला है तो ये में तो हैंела लिख सक्षाप है अब हमने देखा कि ने तो एंट आलन मतलब क्या है इदर का three वानट है और ये वाला जो है ये five वाला है अब ये ये से जैँगा ये वाला जो है ये 5 की एपउसिट में इधर three रहेगा और फिर ये जो three जहाँ रा इदर यहां जाके यहां पर LOugenda फाउ उपर तो ये हैं तुर्टि पेर्ल इसका जो बैक्बोन है वो किसे बनता है? शूगर फॉस्पेड शूगर चेन नाइटोजन बैसे सार्जेक्टेड मोर और लेस पर्पेंडिकुलर तो इस बैक्डोन बट फेस इनसाइड ए ए ए ए ए जी ऑफ वन स्ट्रैंड ए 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 वन स्ट्रैंड ए ए ए ए ए इसके साथ पेर करता है ट के साथ ए क्या है एडिनीन और ट क्या है थाइमिन तो यह एडिनीन और सी साइटोसीन यह एक दूसरे के साथ कभी नहीं जुडेंगे ए जब रहेगा तो वो जी के साथ ही जूडेगा ट के साथ ही जूडेगा तो अडिनीनन हमेशा थाइमिन के साथ ही पेर बनाएगा और ग्योनीन हमेशा साइटोसीन के साथ ही स्पेयर बनाएगा A is equal to T C is equal to G और A और T के बीच में double bond है देखो दो लाइन है यहां पर देखो दो लाइन है और C के बीच में तीन लाइन है तो C is equal to G तो इसमें triple bond है तो इनके बीच में hydrogen bond है और T के बीच में और G और C के बीच में दूबल बादेट दो है और सी और जी के बीच में तीन है इच स्ट्रांड अपिर्स लाइक है तो यह हमेशा है हेलिकल स्टेक्स जो है यह सीडियों जैसा रहता है इच स्ट्रेप आफ एसेंट इस रिप्रेसेंट भाया पेर आप बेस तो जैसे जैसे हर एक पेर में एक बेस पेर है ना यह देखो अब इसको अच्छे से देखते हैं देखो यहां पे ए रहेगा तो यहां पे टी रहेगा यह दोनों जूड़ जाएंगे इधर अच्छे से बनाताओ है मारण इस देख और यह रहेगा यहां पर जूड़ गए है डबल बाण से एक कि यहां पर भी कोई जूड़ेगा जी इस देखोलटू सी यहां पर भी जूड़ डुसी रहेगा आए इस इकलटरी रहेगा A Is Equal To T Just Eagle To See तो ये हर एक जो है वो एक एक पाहरी जैसा है सितिशा है हिस्म के ओंगज तो जो यह एक टर्ण रहता है यहां से लिए एक टर्ण भाना यहां पर रहते हैं यहां ना सुन्स अब और तो इसलिए इसको बेस पेर तो यह एक बेस पेर हो गया यहां पर इसे यहां से लेकर यहां तक यह जो एक टर्न होता नहीं यहां से लेगे यहां तक इसमें रहते 10 10 बेस्पेर तो इसका जो पीच वुड़ भी 34 एंग्स्ट्रॉम आता है तो इसलिए हर एक दो बेस्पेर के बीच में मतलब यहां से लेके यहां तक कितना है 34 एंग्स्ट्रॉम यूनिट तो फिर यह दो दो बेस्पेर के बीच में की जगा कितनी है 34 डिवाड़ेट वर 10 कितना हैं यहां से यहां तक का जो स्पेस है वह 34 एंग्स्ट्रॉम और इन दो बेस्पेर के बीच में का जगा जो है वह है 3.4 एंग्स्ट्रॉम इस फॉर्म अब डियेने विद अबो मेंशन सेलिन फिचर इस काल्ड वी डियेने इसको क्या होते बी डियेने पुलते हैं तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग डियेने हैं लेकिन यह जो हमने अभी देखा है वह है बी डियेन है अभी हम लोग देखते हैं कि यह मेटाबोलिजम का कंसेप्ट क्या है तो अभी तक हमने देखा था कि कोई भी लिविंग और्गनिजम हो प्लांट हो बैक्टेरिया हो एनिमल हो इंसान हो प्रोटोजवा हो वाइरस हो उसमें बहुत सारे अलग-अलग ऑर्गनिक कंपॉंट रहते और यह कंपॉंट जो है वह कुछ कॉंसेंट्रेशन में रहते स specific concentration में अंटारत के CRUST में और ग्वर फ्राव की इनसान के शरीर में अलग-अलग Conference कितने रहते हैं कितने प्रतिशत रहते पानी सबसे ज deposit हैं हमारे शरीर में तो हो अलग-अलग знаем हैं में सबसे हाइं है हमारे चाहित क्लोरा आख हो थार नहीं हैं तो में या इसे भी जीव जन्तू के शरीर में ये अलग-अलग कंपॉंड और्गनिक कंपॉंड का कॉंसेंट्रेशन रहता है जिसको हम लोग कैसे गिनते हैं मोल्स पर सेल या मोल्स पर लीटर तो अभी हमको और क्या का पता चला है कि यह बायो मालेकुल्स जो है अलग-अलग अध्यक बायो मालेकुल्स हमारे शरीर में है उसका टर्नोवर रहता है मतलब अध्यक्राम्र मतलब ऑच बायो अलग-अलग चीजों में चेंज होते रहते या ऐसा तो यह जो ब्रेकिंग और मेकिंग यह हमेशा चलते रहता है हमारे शरीर में प्रोटीन से बनते रहता एक जगह पे और अमाइन अशेट से प्रोटीन भी बनते रहते हैं ऐसे बहुत सारे अलग-अलग होते रहते हैं कुछ-कुछ हमारे शरीर में बन रहें और कुछ-کछ निकल रहे हैー है तो यह जो है डिसá सब्सक्वाम लेक्चन चल रहे हैं तो सब को मिला के कहा जाता है Metabolism को अ कुछ-कुछ एक्जाम्पल से मेटाबॉलिजम या ट्रांस्परमिशन के इस क्या कहेंगे उसको कि रिमॉल ऑफ कार्बन डॉकसाइड सीओ टू फ्रॉम आमाइन ऐसीड तो जिससे क्या हो जाएगा हमाइन में रिमॉल ऑफ अमाइनो ग्रूप इन नुकलिटाइड फिर हैड्रोलिस अब ग तो कार्बन डॉकसाइड से कभी-कभी फोटो सिंतेजिस से खाना भी बिल जाता है रेस्पिरेशन में वही चीज जो है वह ब्रेक होके वाटर और कार्बन डॉकसाइड बनाती है तो यह हो गए हमारे मेटाबॉलिक पात्वे तो यह पात्वे में बहुत सारा यह रहता है सिंपल यह पेट में गया और यह निकलेगा ऐसा नहीं रहता है इसमें बहुत सारे अलग-अलग चीज रहती है हर एक ट्राफिक सिगनल जैसा रहता है इस पात्वे में यह हुआ उस जगह पे कोई और चीज निकली वह चीज कह कई और जाकि इस्तवाल में हो रही है जैसे अगर मानलो एक कोई reaction है जिससे कारबाहरडरेट ब्रेक हो रहा है कि कारबहरडरेट ब्रेक होके इनर्जी होगी वह एनर्जी जिस टेप में रिलिज 24ग कहीं और जाके चाहिंप मोलेक्टي कहीं और जाको यह होता है ले यह खों कंड अनादर फीचर ऑफ अनादर फीचर आफ मेटाबलिक डिएक्शनिस एप्रिकमिकल रेक्शन लिस्काट रेक्ट्ट्ट इस्थ कहा है फेक्टबडलिकन करने लिविंश तो यह है मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पर एक कैटलिस्ट रहता है जो मदद करता है जैसे अभी आप लोग पढ़ रहे हैं अपनी किताब से पढ़ सकते नीट के लिए अभी हम लोग आपको क्या कर रहे हैं और अच्छा समझने के लिए मदद कर रहे ताकि आपको जल्दी समझने है उ इनको हम लोग क्या बोलेंगे उनको कुछ-कुछ प्रोटीन विद्ट कैटलेटिक प्रावर उनको एंजाइम बोलते हैं तो यह स्पेसिफिक कैटलर कैटलाइजिंग एजन्ट रहते हैं जो कोई भी रियक्शन को बड़ा और पास्ट कर देते हैं कि अनल कि अभी है मेटाबॉलिक बेसिस फ़ार लेविंग तो मेटेबलिक फरसत पात्मे में क्या करण होता है कि कॉंपलेक्स चीजे सिम्पल चीजों में ब्रेकडाम होती है और सिंपल चीजे कॉंपलेक्स चीजे बनती ठीक है तो जब कभी कि तो जब कभी कि सिंपल चीजों से कॉंप्लेक्स चीज़ बनती है उसको कहते कग और जब कभी कॉंफ्लिक्स चीज़ शेब बनती है तो उसको बोलते केंट केंड़ काथ वह सוको याद रखने के जब complex चीज बनाते तो उसमें बहुत सारी energy निकलते हो जाती है और जब जब complex बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी energy consume हो जाती है कि ग्लुकोज जब कॉंपलेक्स है लेक्टिक एसीड जो सिंपल चीज है उसमें ब्रेकडान होता है तो एनर्जी रिलीज होती है नोट दिखाने से हमको पता चलता कि अच्छा इसके पास 10 रुपिया है है इसके पास सव रुपया है और वह सव रुपय की चीज़ उसको हम देते हैं कि वैसे ही इनर्जी की करणसी है एटीप एडिनोसिंट्राइफ फॉस्पेट तो जिसके शरीर में एटीपी ज्यादा है वह बहुत ज्यादा काम कर सकता है कि उसके पास पहले सी करणसी है बैंक होती है spindle में energy होती है और हमारी कि करनसी है कि हम देखेंके living सेट तो यह हम लोग मौक है रहता है उसमें वह रहने से हम स्वस्त है जैसि हम बीमार हो सकते हैं जैसे ब्लड कॉंसेंट्रेशन अब ग्लुकोज है वो कितना रहेगा 4.2 मिली मोल पर लिटर से 6.1 मिली मोल पर लिटर हार्मोन्स जो है वो नैनोग्राम्स में रहेंगे तो यह बहुत सारे जो अलग-अलग मेटापोलेट्स है वो उसका अलग-अलग कॉंसेंट्रेशन रहता है लेकिन वह हमेशा बदलते रहता है इसलिए हम लिविंग स्टेट हमने से नॉन एक्विलिब्रियम स्टेडी हमेशा चेंज होते रहता है कभी ATP कम हो गया कभी बढ़ गया कभी यह कम हो गया ग्लुकोस कभी बढ़ गया तो हमेशा चेंज होते रहता है ठीक है तो हम एक्विलिब्रियम में स्टेट में कभी नहीं रहते हम हमेशा नॉन एक्विलिब्रियम स्टेट में रहते हैं एक फि और अभी यह आ गया enzymes, तो हम लोग फिर enzymes का जो है वो, कल पढ़के कल खतम कर दें, कल या परसों खतम कर दें ठीक है? आचल, किशोरी, प्रदीप, सतीष, अपनिल, तुप्ति ठीक है? या आज और पढ़ना है? आवाज नहीं आए किसी का आज आए तो यह पढ़के आओ अभी जितने दिन भी जो भी पढ़ा है मैंने फिर जो भी डाउट है वो पूछ लो फिर ठीक है? कल फिर हम फिर से छे बच के पाच मिनट पर शुरू करते हैं, ओके? आज आज आज